जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है rajniti expert में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, यानी कि national energy conservation day 2022, जो कि 14 दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि कल के दिन मनाया गया है। तो क्या कुछ खास था इस दिन के बारे में और इसका इतिहास क्या है और इसको मनाने का महत्व क्या है, वो सभी चीज़ें हम इस क्लास में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। National energy conservation day 2022 केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय यानी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पावर के तहत स्थापित जो केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय है, इसने स्थापित किया है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, जिसको हम शॉर्ट में बीईई बोलते हैं। अब आपसे एग्जाम में बीईई की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। साल उन्नीस सौ इक्यानवे से राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस का आयोजन कर रहा है। और इसी के साथ में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस है ये कब से मनाया जा रहा है? तो कब से मनाया जा रहा है? उन्नीस सौ इक्यानवे से। और कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद हर साल देश भर में यह कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा कब मनाया जाता है, 14 दिसंबर को। कब से मनाया जा रहा है? उन्नीस सौ इक्यानवे से। और कौन मनाता है? तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी। इसकी स्थापना किसने की है? तो वो की है केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने। अब हम देखेंगे इसको मनाने के उद्देश्य क्या हैं, किस लिए मनाया जाता है। तो इस दिन ऊर्जा के संरक्षण और बचत के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक किया जाता है। ठीक है, लोगों को किस लिए जागरूक जागरूक किया जाता है? ऊर्जा के संरक्षण और ऊर्जा के बचत जो है उसके महत्व बताए जाते हैं। इनकी बचत के लिए ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन को मनाने के लिए देश भर में सम्मेलनों, चर्चाओं, कार्यशालाओं और प्रतियोगिताओं सहित कई गतिविधियां आयोजित की जाती हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि इस दिन जो सम्मेलन है या फिर कार्यशालाएं हैं या कोई प्रतियोगिता है, उनके माध्यम से लोगों को ये संदेश पहुंचाया जाता है कि वो ऊर्जा का संरक्षण कैसे करें, ऊर्जा की बचत कैसे करें। इन कार्यक्रमों में लोगों को एनर्जी के बेहतर इस्तेमाल के उपाय बताए जाते हैं, यानी कि एनर्जी का बेहतर इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, उसकी बचत कैसे कर सकते हैं, इस सब के बारे में लोगों को जागरूक किया जाता है। इसके साथ ही ऊर्जा के दुरुपयोग करने के बारे में भी लोगों को जानकारी दी जाती है, यानी कि जो ऊर्जा का दुरुपयोग है उससे कैसे बचा जाए, इसके बारे में भी जानकारी दी जाती है। अब ये हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है? क्योंकि जो राष्ट्रपति जी हैं हमारी द्रौपदी मुर्मू जी, वो इसमें कुछ लोगों को सम्मानित करते हैं, इसलिए ये हमारे लिए और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। National energy conservation day पर भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से पुरस्कार जो है इस दिन दिए जाते हैं। तो एक तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार, दूसरा राष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता नवाचार पुरस्कार, इसी के साथ में राष्ट्रीय चित्रकला प्रतियोगिता पुरस्कार। जो ये पुरस्कार हैं ये सभी विजेताओं को दिए जाते हैं, उनको सम्मानित किया जाता है। और कौन देता है? तो वो देते हैं हमारे भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। अब हम देखते हैं कि ऊर्जा संरक्षण जो है, एनर्जी कंजर्वेशन है, वो है क्या चीज़। ऊर्जा के अनावश्यक उपयोग से बचकर कम ऊर्जा का उपयोग करना ऊर्जा संरक्षण कहलाता है। यानी कि जो ऊर्जा का हम बिना आवश्यकता के भी उपयोग कर रहे हैं, जो हम गलतियां करते हैं, उन सबसे बचकर ऊर्जा का जो हम संरक्षण करेंगे उसी को ऊर्जा संरक्षण कहा जाता है। भविष्य में इसके उपयोग के लिए ऊर्जा का कुशलतापूर्वक उपयोग करना अति आवश्यक है। यानी कि अगर हम भविष्य में ऊर्जा का उपयोग करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जिस प्रकार से ऊर्जा हमें आज प्राप्त हो रही है ऐसे ही हमें भविष्य में भी प्राप्त होती रहे, तो इसका जो उपयोग है वो हमें बहुत ही कुशलतापूर्वक और सोच समझकर करना होगा। जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ ऊर्जा का उपयोग न करें। ऊर्जा संरक्षण की योजना को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए ज़रूरी है कि प्रत्येक व्यक्ति ऊर्जा संरक्षण को अपने व्यवहार में शामिल करे। व्यवहार में शामिल करने से मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति इसको अपनी जिम्मेदारी समझे, ना कि ऐसा समझे कि ये इसके ऊपर थोप दी गई है। अगर हम इसको अपनी स्वयं की जिम्मेदारी समझेंगे तो हम इसको ज़्यादा अधिक और ज़्यादा अच्छे रूप से इसका प्रयोग कर सकेंगे और जो हम गलतियां करते हैं वो गलतियां हम बार-बार नहीं दोहराएंगे और हम ऊर्जा का अच्छा खासा संरक्षण कर लेंगे। क्योंकि सिर्फ सरकार के कहने से ऊर्जा का संरक्षण नहीं होगा, जब प्रत्येक व्यक्ति इसको अपने व्यवहार में शामिल करेगा, प्रत्येक व्यक्ति जो है इसको अपने व्यवहार में शामिल करेगा, तभी जाकर हम इस जो योजना है इसमें सफल हो पाएंगे, अन्यथा हम इसमें सफल नहीं हो पाएंगे। अब है कि इसका इतिहास क्या है, कहाँ से आया और कब से मनाया जा रहा है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय के तहत या केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा जो स्थापित है ब्यूरो ऑफ एनर्जी इफिशियंसी, साल उन्नीस सौ इक्यानवे से राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस का आयोजन कर रहा है। ये हमने देख लिया था कि कब से मनाया जा रहा है, उन्नीस सौ इक्यानवे से। कब मनाया जाता है? चौदह दिसंबर को। बीईई अत्यधिक ऊर्जा उपयोग को कम करने के लिए रणनीतियां तैयार करने और संबंधित प्रोग्राम के आयोजन में सहायता करता है। ठीक है, तो जो बीईई है ये रणनीतियां तैयार करता है कि किस प्रकार से ऊर्जा का जो उपयोग है वो कम किया जाए। अब आपसे एग्जाम में ऐसा भी पूछा जा सकता है कि बीईई के कार्य क्या हैं, और आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, जिसमें से एक होगा कि ऊर्जा के उपयोग को कम करने के लिए रणनीति तैयार करना। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऊर्जा के उपयोग को कम करने के लिए रणनीति तैयार करना। इसके अलावा साल 2001 में समिति ने ऊर्जा संरक्षण अधिनियम पर हस्ताक्षर किए। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ऊर्जा संरक्षण अधिनियम जो है वो कब लाया गया था? तो 2001 में लाया गया था। वहीं फिलहाल राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस की थीम अभी तय नहीं है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण है उसकी जो ओवरऑल थीम होगी वो थीम अभी तक तय नहीं की गई है। अब अंत में इसका महत्व क्या है, इस दिन को मनाने का या फिर ऊर्जा संरक्षण का महत्व क्या है, हम इसके ऊपर चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस का महत्व विशेष तौर पर ऊर्जा के मूल्य के बारे में जागरूकता बढ़ाने और इसके उपयोग कम करके इसे संरक्षित करने की आवश्यकता के लिए मनाया जाता है। अगर सीधे और साफ तौर पर मैं आपको बताऊं तो जो ऊर्जा के मूल्य हैं या फिर ऊर्जा की जो आवश्यकता है उसके लिए लोगों को जागरूक करना है और इसका उपयोग हम किस प्रकार से कम कर सकते हैं उसके लिए लोगों को जागरूक करना ही इसका जो है सबसे बड़ा महत्व है। ठीक है, और इसीलिए ये दिन मनाया जाता है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के बारे में समझ में आया होगा और मैं आप लोगों से ये भी आशा करता हूँ कि आप इस चीज़ को अपने दैनिक जीवन में उतारेंगे और जो ऊर्जा का उपयोग है उसको बहुत ही सोच समझकर इसका आप उपयोग करेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल rajniti expert पर आपको मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। इससे संबंधित आपके कोई भी सवाल हैं तो वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ में आप ये भी कमेंट कर सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा और आपको किस प्रकार की जानकारी और अधिक चाहिए, हम वैसे ही जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। और इसको अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।